जीद फिक्स पासिना भाना तुम्हें भीड से अलग बना सकता है और एक घंटा पूरे दिन का सिर्फ चार परसेंट टाइम होता है रिजल्ट एक रात में नहीं आता कई वर्काउट सेशन लगते हैं रियल वर्काउट तब शुरू होता है जब तुम्हें लगता है कि मैं ठब गया हूँ अगर तुम चिम करने के बाद भी सुन्दर दिख रहे हो ना इसका मतलब तुमने इमानदार इसे चिम नहीं किया तुम्हारी बोडी ही तुम्हारा पहला गहर है जिसमें तुम रहते हो इसकी दिवारे मजबूत बनाओ बढ़ाई भी जरूरी है लेकिन बिग बाइसेप भ मैं बजाता हूँ जब उसकी बोडी दर्द करने लगती है उसके बाद की महनदी तुम्हें बोडी बिल्डर मनाती है जब दुनिया सुबस चार बजे नीन के आगोस में सो रही हो तब शरीर में महनद का हार्मोन दोड़ता है जब लोग ये कंप्लेन करते हो कि आज गर्मी है उमस है सर्दी है उस वक्त तुम्हारा अपने आपको पसीने में तपाना बोडी बिल्डर एक चीज अच्छी तरह जानता है कि दर्द कुछ मिनट या कुछ घंटे का ही है लेकिन उसको प्राउड हमेशा रहेगा क्योंकि भीड से अलग दिखेगा उसका confidence level high होगा जब तुम स्ट्रेस में रहो तब तो रिपिटेशन जादा मारो जब तुम्हारे दिमाग से सिगनल आए कि जोर आ रहा है तब बोलना अपने आपको अभी तो मजा आ रहा है कभी भी अपने वर्काउट से चीट मत करना यह कोई girlfriend बॉइफरेंड नहीं है यह तुम खुद हो जितना तुम अकेले में पसीना बहाओगे उतना ही तुम किसी दुश्मन के सामने कम खुन बहाओगे कमांडो को सिखाया जाता है एक बोडी बिल्डर इस बात को अच्छी तरह से जानता है पर यहाँ पर तुमारा दुश्मन तुम खुद हो जिसका मन नहीं करता वर्काउ जाएगी फिटनेस का मतलब यह नहीं कि मुझे दूसरों से अच्छा दिखना है फिटनेस का मतलब यह है कि मुझे अपने आप को कल से बहतर दिखाना है जैसा मैं कल था जितनी पावर मेरे शरीर में कल थी उससे जाना आज होनी चाहिए तुमारा हाड़ वर्की तुम्हें सिक्स पैक दिला सकता है आज घर पर बता देना कि मम्मी जिम जा रहा हूँ लेट आओंगा रास्ते में जाते जाते सोचना कि मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ किसने मुझे को धोका दिया है मेरा किसने अफमान किया है मुझे किसने सबसे ज़्यदा रूलाया है और अपनी हर ए चूट गई थी अपने आपका एक रूटीन मनाओ सोना उटना काम करना वर्काउट करना पसीना बाहना और इन सब को फिर से कल से रिपीट करना धर्थ कुछ देर होता है लेकिन प्राउड हमेशा रहता है कि मैं दूसरों से बहतर हूँ मैं दूसरों से ज्यादा फिट और तब तब तुम्हें वो सब करने का confidence मिलेगा जो तुम पहले नहीं कर पाते थे ये कोई फरजी चीज नहीं है ये कोई मजाक नहीं है तुम्हारी training है एक चीता की तरह train होना है तुम्हें जवान होना तुम तो जवान की तरह करो अगर साथ बार गिर के तो आठी बार उ पुश्किल हो जाएगा और जब तुम एक जिन खुद उनके सामने जाओगे जो बोलता था कि ये तुमसे नहीं होगा तो तुम्हें कुछ बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी अपने आप दिख जाएगा और सुन आज से ये कच्रा पट्टी खाना बंद तुम कैसे दिख खामार अपने आपको वर्काउट करने के लिए फिर तो अपने आप पसीना बहाएगा और अगर ही वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करके सब्सक्राइब भी कर लेना तब ही तो अगला वीडियो देख पाएगा चैहिंद वन्दे मात्रम जीद फिक्स